हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे आप सब? उम्मीद करते हो कि सब अच्छे होंगे। तो थोड़ा सा बैकग्राउंड चेंज है, मैं आई हूँ अपनी मदर के घर पर, बट मुझे ये वीडियो आज ही पोस्ट करना था, तो थोड़ा सा इसका कुछ एक पार्ट रहता था जो कि शूट करना बाकी था, मतलब आपसे जो चिट चैट करनी है वही बाकी थी। आ, तो मैं फिर से जो अपना Weight Loss Challenge है वो स्टार्ट कर रही हूँ। I know कि शुरू होता है फिर ख़त्म होता है तो बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, लेकिन बेटर तो वही होता है ना कि हम हार ना मान के दोबारा से शुरू करें। तो मैंने फिर से Weight Loss Challenge जो है स्टार्ट किया है और कल था ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर, इसका फर्स्ट डे। तो पूरा जो मैंने खाया पिया वो सब शूट कर लिया, वो अभी मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी। आ, तो ये जो चैलेंज है, मतलब ये वेट लूज़ करना ही है, ये हम आप पूरा हंड्रेड डेज़ का रखेंगे। जो मैं खा रही हूँ वो सब आपको दिखा रही हूँ। और ये एक्चुअली जो डाइट है ना वो मैंने आ, लिया हुआ है, ये मेरा खुद का नहीं है, ये न्यूट्रिशनिस्ट है जो उनसे आ, मैंने जो है लिया हुआ है। तो इसमें थोड़े बहुत मैं चेंजेस अपने अकॉर्डिंग कर रही हूँ। तो मुझे सबसे पहले मैं ये एक बात बताना चाहती हूँ कि मैं कोई डाइटिशियन या न्यूट्रिशनिस्ट नहीं हूँ और आ, मुझे कोई भी इशू नहीं है, ना मुझे पीसीओडी है, ना मुझे थायराइड है, और ना मुझे शुगर है, मतलब कोई भी आ, बीमारी जो बोलते हैं ना वो मुझे नहीं है। मैं एक स्वस्थ इंसान हूँ सिवाय मोटापे के <laughs> और माइग्रेन के। तो ये डाइट मैं शुरू कर रही हूँ, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप इसको कर सकते हैं। इसका रिजल्ट है जो वो भी मैं दिखा दूँगी। मैंने कल जहाँ वेट शुरू किया था और आज का जो मॉर्निंग का वेट था वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो इस डाइट को आप अपने हिसाब से थोड़ा मॉडिफाई कर सकते हैं। मैंने भी इसको अपने हिसाब से थोड़ा सा मॉडिफाई किया है, क्योंकि वो जो स्ट्रिक्ट डाइट है वो मैं नहीं फॉलो कर सकती हूँ। जैसे कि मैं चाय के बिना नहीं रह सकती, मेरी चार पाँच कप चाय ईज़िली हो जाती है और थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ इधर उधर का थोड़ा बहुत जैसे बिस्किट वगैरह वो भी खाती हूँ, वो नहीं खाना होता है। तो ये सब चीज़ें हैं, इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है आपको अपनी इस डाइट में। तो बाकी का पूरा मैं शूट कर चुकी हूँ और वही अब मैं इसके आगे वो वाला पार्ट मैं ऐड कर दूँगी, तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। तो मेरा पहला दिन था और जो वेट लॉस अपडेट है वो आफ्टर वन वीक मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। पूरे वीक ये सेम डाइट ही हमें फॉलो करनी है। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपसे फिर एक हफ्ते बाद में मिलते हूँ। बाय
बाय।
तो सबसे पहले मैंने चेक किया है अपना वेट। तो आज का जो मेरा वेट है वो है सिक्स टू पॉइंट ज़ीरो फाइव। तो मैंने फ्रेशन अप होके और आ, मैंने अपना वेट चेक किया है। इसके इससे पहले मैंने सिर्फ जस्ट एक गिलास पानी पिया था। एंड इस डेली ट्रैक करने से ना ये रहता है, आपको पता रहता है कि आपने क्या खाया पिया है। तो सबसे पहले मैं मॉर्निंग में उसके बाद लेती हूँ चिया सीड्स को मैंने रात को पानी में भिगो के रख दिया था और इसके अंदर मैं बिल्कुल उबलता हुआ पानी ऐड करूँगी और इसमें दो चम्मच एप्पल साइडर विनेगर और हाफ लेमन डालूँगी। तो जब एप्पल साइडर विनेगर मैं इसमें डालती हूँ ना तो ठंडा हो जाता है, इसलिए मैं बॉइलिंग वाटर डालती हूँ ताकि ये बिल्कुल गरम गरम रहे पीने के लिए। और ये मैं पीती हूँ और इसके बाद अराउंड फोर टू फाइव मिनट्स के बाद ही मैं जो अपना दूसरा मील वगैरह जो भी मुझे लेना होता है ना वो लेती हूँ। तो खाली पेट तो यही लेती हूँ मैं। उसके बाद मैं लेती हूँ एक कप चाय, ठंडी भी आ गई है और वैसे भी चाय की हैबिट है तो मैं हाफ कप एक कप चाय और हाफ जो है आ, मैं अपना बिस्किट लूँगी और ये पानी की बोतल है ना, इसको मैं भर के रख देती हूँ सुबह ही और फिर इसको पीती रहती हूँ। तो ये डेढ़ लीटर की बोतल है, तो कभी मेरा दो लीटर हो पाता है, कभी आ, तीन भी हो जाता है और कभी सिर्फ डेढ़ ही रहता है। बट इससे क्या होता है ना, ट्रैक रहता है पानी का, ये क्या पिया है। और सुबह मैं बना रही हूँ ब्रेकफास्ट में बेसन का चीला, जिसके अंदर की मैंने जो क्लिप है वो मेरी ऐड नहीं हो पाई। तो इसके अंदर मैंने थोड़ी सी पालक डाली है, एक टमाटर डाला है, पचास ग्राम मैंने इसमें पनीर डाला है और हरी मिर्ची डाली है और नमक डाला है, बस इसके अलावा कुछ नहीं डाला। थोड़ी सी हल्दी भी इसके अंदर मैंने ऐड कर दी है और शिमला मिर्च इसके अंदर डाली है। तो ये सब चीज़ें मैंने डाली, मतलब आप इसमें पालक और पनीर तो ऐड करना ही है, बाकी जो मर्जी आप वेजिटेबल्स अपने इसमें ऐड कर सकते हैं। और इस पर मैंने हल्का सा बिल्कुल जो घी लगा करके, घी नहीं सॉरी ऑलिव ऑयल लगाया है और इसमें मैं अपना स्प्रेड कर दूंगी। और ये दो चीला मैं लूँगी, दो तो नहीं, पूरा तो नहीं खाया जाता, कभी एक कभी डेढ़ ऐसे ही खा पाती हूँ, पूरा दो नहीं खाया जाता है। तो बस ये चीले को अब हम अच्छे से बना लेंगे, थोड़ा सा मोटा ही ये बनता है और इसको थोड़ा सा पकने में टाइम लगेगा आ, क्योंकि बेसन का है तो इसको अच्छे से पकाएगा, अदरवाइज़ है ना कच्चा कच्चा सा टेस्ट आता है। और सब्जियां हैं तो इसको अच्छे से पकाएंगे तभी ये पलट पाएगा, अदरवाइज़ ये टूट जाता है। तो ये हो गया मेरा आज का ब्रेकफास्ट। तो ये हो गया है मेरा ब्रेकफास्ट जो कि चीला हो गया और इसको मैं खाऊंगी ग्रीन चटनी के साथ, मिंट और पुदीने की जो चटनी होती है <laughs> सॉरी धनिया पुदीने की जो चटनी होती है, और एक कप चाय के साथ में। और जब मिड मॉर्निंग मुझे भूख लगेगी तो मैं मैंने यहाँ पर ना दो छोटे छोटे अमरूद ले लिए हैं पिंक वाले, और लेमन टी ली है जिसके अंदर हाफ लेमन मैं डाल लूँगी, सॉरी ग्रीन टी ली है, पता नहीं क्या हो गया है <laughs> तो ग्रीन टी ली है जिसके अंदर कि मैंने हाफ लेमन डाल दिया है, और ये छोटे अमरूद या फिर एप्पल कुछ भी ये हो जाएगा मेरा। तो ये हो गया मेरा मिड मॉर्निंग स्नैक्स। लंच बहुत ही सिंपल सा है। तो लंच में मैंने क्या किया, पानी को बॉईल कर लिया है और उसके अंदर मैं डाल दूँगी टमाटर और प्याज। एक टमाटर कट कर लिया है, एक प्याज कट कर लिया, ब्रोकली है, थोड़ी सी पत्ता गोभी और ये है बारले। तो बारले को मैंने बॉईल कर लिया है और चने की दाल को भी बॉईल कर लिया है। तो यहाँ पर पानी मेरा उबल गया है, घी का यूज़ नहीं, घी या तेल का यूज़ नहीं कर रही हूँ मैं। तो यहाँ पे जैसे पानी बॉईल हो गया तो उसके अंदर प्याज डाल दिए हैं और उसके बाद प्याज हल्के से जब ब्राउन हो जा, हो जाएंगे तो उसके अंदर टमाटर डाल देंगे। मतलब वही वैसे ही हमें रेडी करना है। नमक डाल देना है, हल्दी मसाला डालना चाहो तो हल्का हल्का सा डाल सकते हैं। और बस इसको अब अच्छे से पका लेंगे। तो घी की बजाय, घी और तेल की बजाय मैं इसको पानी में अच्छे से पका रही हूँ, तो इससे ऑयल वगैरह नहीं जाएगा। तो थोड़ा सा गर्म मसाला डाल दिया है और यहाँ पे मेरे पास ब्रोकली और पत्ता गोभी थी तो वो मैं डाल के और अब इनको हल्का सा पका लूँगी, पानी डाल के ढक के रख देंगे तो ये ना अच्छे से पक जाएंगी। और उसके बाद हम इसके अंदर जो बारले हमने बॉईल किया था, बारले को अच्छे से बॉईल करके रख लिया था और दाल को भी, क्योंकि टाइम लग जाता है पकने में, तो मैंने दोनों को पहले ना बॉईल करके रख लिया था। तो सब्जियां मेरे अच्छे से जब पक जाएंगी तो इसके अंदर एक छोटी कटोरी दाल लेनी है और एक छोटी कटोरी ही बारले लिया, दोनों को इक्वल अमाउंट में मैंने लिया है। जैसे दाल चावल बनाते हैं ना वैसे ही बना रही हूँ मैं, मतलब थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में रख लो, टाइट जैसे खाने को अच्छा लगे वैसे ही। तो हल्का सा मैं इसको थोड़ा सा लिक्विड टाइप में ही रखूँगी। और इसके अंदर चने की दाल <laughs> थोड़ी ज़्यादा ही मेरी बॉयल हो गई, थोड़ी सी कम बॉयल होती तो और ज़्यादा ही बेटर लगती। तो हल्का सा बस बिल्कुल थोड़ा सा इसके अंदर पानी सा मैंने रखा है और इसके ऊपर हाफ़ लेमन डाल लो। भाई इतना टेस्टी लगता है ना, मतलब मैंने कभी सोचा नहीं था। और ये सब चीज़ें अगर मैं खा सकती हूँ ना तो दुनिया में कोई भी इन चीज़ों को खा सकता है। उसके बाद शाम को फिर से मैंने हाफ़ बिस्किट और एक कप चाय लिया। तो चाय मैं नहीं छोड़ सकती हूँ, तो वो मैंने इस डाइट में वैसे इंक्लूड नहीं है चाय, बट मैंने ले लिया है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है दस हज़ार स्टेप करना, जो कि आज मेरे कम ही हुए, शायद पाँच पाँच ही हुए हैं। हाँ, पाँच हज़ार ही स्टेप हुए हैं। तो कोशिश करें तो मतलब तीन से पाँच हज़ार तो हो ही, अदरवाइज़ टारगेट दस हज़ार का रहता है। तो रात को डिनर में जो मूंग दाल होती है ना, हाँ मूंग, जो येलो मूंग, ऑरेंज वाली मूंग दाल होती है छिलके वाली, वो है। और सब्जियाँ हैं, पत्ता गोभी, फूल गोभी, पनीर, गाजर, शिमला मिर्च, ये है। तो ये बॉईल करके मतलब एक सूप टाइप में बनाना है। एक प्याज कट कर लिया, टमाटर और हरी मिर्च कर ली है, एक एक कट। तो इन सब चीज़ों को वैसे चाहो तो एक साथ डाल के सीटी लगवा सकते हैं, अच्छे से सूप बन जाएगा। बट मैं क्या करूँगी, मैंने पानी वही फिर से पानी लिया है, ऑयल का यूज़ नहीं करना। और बस इसमें अब प्याज डाल दी है, टमाटर और हरी मिर्ची डाल के थोड़ा सा जैसे छोक जो रेडी हमने किया था लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के, वैसे इसका भी छोक रेडी कर लेना है। और फिर सारी सब्जियों को डाल देना है और नमक डाल के और इनको बॉईल कर लेंगे। अच्छा सा पानी डाल के और हल्दी डाल दी है अब इसके अंदर। तो इसमें आ, मतलब तीन चार सीटी लगवा दो तो सारी चीज़ें ना बहुत अच्छे से गल जाएँगी। और फिर आपका सूपी दाल, सूप दाल, सूपी दाल जो मर्जी है वो बोल सकते हैं विद वेजिटेबल्स। और भाई साहब ये भी इतना टेस्टी लगता है, ये चीज़ें ऐसे लगती है ना पता नहीं कैसे खाए जाएँगे और कोई भूख नहीं लगती। ये एक बार का बनता है इतना सा, लेकिन मैं इसको दो बार में खाती हूँ क्योंकि एक बार में मुझसे नहीं खाया जाता पूरा। और इसके ऊपर हाथ डाल नींबू निचोड़ लो तो मस्त हो जाता है। तो ये एक बार आप एक हफ़्ते के लिए ट्राई करके देखो। और आज जब मैं इस वीडियो को एडिट कर रही हूँ तो आज मुझे थर्ड डे है, तो मेरा दो बार का ऐसा हुआ है। कल भी मैंने शादी अटेंड की थी, आज भी मैं बाहर जा रही हूँ, तो इतना प्रॉपरली नहीं हो पा रहा है मुझसे, लेकिन एक हफ़्ते के बाद जो भी होगा मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और ये प्रोबायोटिक्स है, ये लेने बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी गट हेल्थ के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है इस डाइट के साथ में। साथ में मल्टीविटामिन्स और जो है फ़िश ऑयल वाले की कैप्सूल ले रही हूँ मैं, तो मेरे मल्टीविटामिन्स ख़त्म हो गए हैं जो कि मैं अभी लेके आऊँगी। और इनको बस एक एक कैप्सूल रात को लेना है, तो ये रात को लेना बहुत ज़रूरी है। तो अगले दिन आप देखिएगा मेरा नेक्स्ट जो मेरा वेट था वो मेरा आप देख सकते हो पूरा एक किलो कम हुआ है। आ, तो ये इसका बहुत अच्छा रिजल्ट आता है इस डाइट का, एक बार करके देखिएगा और मुझे बताइएगा।